आप सभी का स्वागत है स्वात कीर सोई में तो फ्रेंड्स हर दिन की तरह आज भी मैं आप सभी के लिए बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हैं तो आज मैं आप सभी के साथ गुड़ और मुपली से बनी गुड़ पट्टी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी भी होती है तो आप इस रेसिपी को एक बाज जरू ट्राइ करें और हमें कमेंट लाइफ करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो मैंने यहां लिया है एक कटोरी मूपली 200 ग्राम गुड़ और थोड़े से सोंप अगर आप सोंप पसंद नहीं करते तो आप सोंप को अवाइड कर सकते हैं देखिए फ्रेंट्स मैंने गैंस पर कड़ाई चड़ा दी है फ्लेम ओन कर दी है अब हम इसमें गुड़ डालेंगे अब हम इसको चलाते रहेंगे गुड़ को गुड हमारा मेल्ट हो चुका है और हमने लोग को मेडियम का रखा है अब हम इसको चलाते रहेंगे तास में दो से तीन मिंट के लिए अब ये हमारा गुड मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें मूफली आड़ करेंगे अब गैस को बंद कर देंगे मैंने इस प्लेट को घी से ग्रीज कर लिया है अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसे एक गंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे अब ये हमारी सेट हो चुकी है अब हम इसको कट कर लेंगे ये बिल्कुल असानी से कट रही है निकलेगी नहीं लेकिन आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं ट्रेंगल में या फिर किसी भी शेप में काट सकते हैं तो देखे फ्रेंट्स हमने इसको कट कर लिया है हम इसे रोस्टेट तिल से गार्निश करेंगे ये अब हमारी बिल्कुल रैडी है ये बहुत ही टेस्टी बने हैं आप इस रेसिपी को एक बात जरूर ट्राइ करें और हमें कमेंट बोक्स में बताए कि आपको कैसी लगी है आप हमारी रैसिपी को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए और प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई